हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Sehgal Education में। आज मैं आपको लेकर के आया हूं ms word के पार्ट थर्ड में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा टॉप टेन ms word के क्वेश्चन जो हमेशा आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो देखिए, ये मेरा पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है ms word में पेज ब्रेक करने के लिए कौन सी की का प्रयोग किया जाता है। तो ms word में पेज ब्रेक हम कैसे करते हैं, मतलब एक पेज से दूसरे पेज में हमें ब्रेक करना है तो कैसे करेंगे, उसका शॉर्टकट है आपका, कौन कौन सा शॉर्टकट है उसका है control enter, control P, control C या कोई नहीं। तो इसका हमारा ऑप्शन है पहला वाला, पहला वाला ऑप्शन है आपका कंट्रोल एंटर। कंट्रोल एंटर जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो हम अपने पेज को ब्रेक कर देंगे। कैसे करेंगे मैंने अभी आपको करके भी दिखाया। मैंने पैराग्राफ के बीच में क्लिक किया और कंट्रोल एंटर प्रेस किया। जैसे ही मैंने कंट्रोल एंटर प्रेस किया तो देखिए वो पैराग्राफ मेरा दूसरे पेज में चला गया, मतलब जहाँ पर मेरा क्लिक था वहाँ से वो पेज दूसरे पेज में चला गया और पहले पेज में वही पैराग्राफ रह गया। तो हम इसे कहते हैं कंट्रोल एंटर। अब हम चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन हमारा ms word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ऑप्शन किस शॉर्टकट की से खुलता है। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स का ऑप्शन किस शॉर्टकट की से खुलता है। तो हमारा आंसर है control shift P, control shift F, पहला या दूसरा, या फिर कंट्रोल पी। तो हमारा राइट आंसर है पहला या दूसरा, पहला व दूसरा। तो पहला व दूसरा क्या है, कंट्रोल शिफ्ट पी या कंट्रोल शिफ्ट पी। जैसे ही मैं प्रेस करूँगा तो अभी मेरा बॉक्स खुल के आ जाएगा फॉन्ट वाला। ये देखिए आपके सामने जैसे मैंने कंट्रोल शिफ्ट पी प्रेस किया तो अभी खुल के आ जाएगा, और मैं कंट्रोल शिफ्ट एफ प्रेस करूँगा तो अभी मेरा यही डायलॉग बॉक्स खुल के आ जाएगा। देखिए मैं अभी आपको करके दिखा रहा हूँ। मैं दोनों चीज़ जो भी आपको क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा वो मैं उन्हें कर करके दिखाऊंगा। तो आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन है हमारा ms word में शॉर्टकट, ms word में सिलेक्टेड टेक्स्ट को स्मॉल लेटर में हम किस की के द्वारा कर सकें, किस शॉर्टकट की से हम स्मॉल लेटर में करते हैं। तो स्मॉल लेटर में करने के लिए होती है हमारी control shift K, control F, F, control shift P, control F. तो हमारा राइट आंसर है control shift plus K, control shift plus K. देखो मैं अभी करके बताऊंगा। मैंने पैराग्राफ को सिलेक्ट किया और control shift plus K press किया। जैसे ही मैंने control shift plus K press किया तो ये देखिए वर्ड हमारे कन्वर्ट हो गए आपके। तो जैसे ही हम कंट्रोल शिफ्ट प्लस के करेंगे तो हमारे लेटर में कन्वर्ट हो जाएंगे स्मॉल लेटर में, और फिर दोबारा कंट्रोल शिफ्ट प्लस के करेंगे तो वो वापस वैसे ही हो जाएंगे। तो अगला क्वेश्चन हमारा फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। ms word में लेटर केस चेंज करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? लेटर केस चेंज, देखिए shift plus F three, shift F three, shift F two, shift enter. तो मेरा राइट आंसर है शिफ्ट प्लस एफ थ्री। अब शिफ्ट प्लस एफ थ्री कैसे काम करता है ये भी मैं करके बताता हूँ आपको। देखिए मैंने पैराग्राफ सिलेक्ट किया, सिलेक्ट किया और shift plus F three press किया। जैसे ही मैं shift plus F three press करूँगा तो ये देखिए हमारा चेंज हो जाएगा, ये लेटर में चेंज हो जाएगा। तो देखिए शिफ्ट प्लस एफ थ्री जैसे ही प्रेस करूँगा तो ये मेरा स्मॉल लेटर में चेंज हो जाएगा। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जो हमारा है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा ms word में हाइपर लिंक इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? मतलब हाइपर लिंक जो होता है उसे इंसर्ट करने के लिए ms word में किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो control shift plus F three, control P या कंट्रोल प्लस के या कंट्रोल एंटर। तो हमारा राइट आंसर है कंट्रोल प्लस के। अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने ये पैराग्राफ सेलेक्ट किया, पैराग्राफ में कोई वर्ड है उसको सिलेक्ट किया। जैसे ही मैं सिलेक्ट करता हूँ देखिए किसी लाइन को या किसी वर्ड को, और कंट्रोल के प्रेस करूँगा। जैसे ही मैं कंट्रोल के प्रेस करूँगा तो आपको जो भी हाइपर लिंक करनी है, जिस भी फाइल को आप उसको हाइपर लिंक करके ओके कर सकते हैं। देखिए कलर चेंज हो गया। आप कंट्रोल दबा के आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद येस प्रेस करेंगे तो वो वाली फाइल आपकी जो लिंक करी है वो फाइल खुल के आ जाएगी। देखिए आप एप्लीकेशन लिंक करी थी हमने तो वो एप्लीकेशन खुल के आ गई। तो आपको जहाँ तक मैं समझता हूँ आपको समझ में आ रहे होंगे क्वेश्चन, क्योंकि मैं आपको कर कर के भी दिखा रहा हूँ, विद एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं आपको। अब हम चलते हैं अपने छठे क्वेश्चन की तरफ। छठा क्वेश्चन है ms word में स्पेलिंग एंड ग्रामर की जांच करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? ms word में स्पेलिंग एंड ग्रामर की जांच करने के लिए तो देखिए एफ थ्री है, एफ फाइव है, एफ टू है, एफ सेवन है, ये हमारे चार ऑप्शन है। तो इसमें हमारा राइट आंसर है एफ सेवन। अब ये कैसे काम करता है, जैसे ही मैं इसे सिलेक्ट करूँगा किसी भी वर्ड को और एफ सेवन प्रेस करूँगा तो वो स्पेलिंग एंड ग्रामर का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। इस समय स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है तो शायद नहीं खुल के आए, तो आप अपने उसमें करेंगे तो इस देखिए इसमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन खुल के आ रहा है, लेकिन आप उसमें करेंगे अपने पैराग्राफ में तो ये एफ सेवन करते ही स्पेलिंग एंड ग्रामर का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। उसमें आपकी जो भी स्पेलिंग सही हो वो स्पेलिंग पे क्लिक कर देना और वो आपका हो जाएगा। इसमें नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है इस समय, इसलिए इसमें काम नहीं कर रही है वो की। तो देखिए मैं आपको ms word के ऐसे ऑप्शन बता रहा हूँ जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं, SSC में और कंप्यूटर के पेपर में, इन सभी में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इन्हें बड़े ध्यान से समझिए और समझाने के लिए मैं आपको एग्जाम्पल भी बता रहा हूँ। तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा।
और ज़्यादा से ज़्यादा इसको देखिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवां क्वेश्चन है, ms word में ऑल्ट शिफ्ट डी की का प्रयोग करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? मतलब ऑल्ट शिफ्ट डी से क्या होता है? तो इसका आंसर है current date, end note. End note लगा सकते हैं हम, करंट डेट लगा सकते हैं, या फॉन्ट डायलॉग खुलता है या कुछ भी नहीं होता है इससे। तो हमारा राइट आंसर है, हम क्या करते हैं इससे करंट डेट डाल सकते हैं। जो भी हमारी करंट डेट है ऑल्ट कंट्रोल डी से हम करंट डेट डाल देंगे। जैसे ही हम डालेंगे हमारी करंट डेट आ जाएगी, जो भी हमारी डेट है। देखिए अभी जो हमारी डेट है वो डेट इसमें आ गई है ms word में ऑल्ट कंट्रोल डी से। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आठवां क्वेश्चन है हमारा, ms word में जस्टिफाई अलाइन के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग होता है? मतलब जस्टिफाई और अलाइन के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग होता है ms word में? तो हमारे आंसर है control R, control J, control D, control T. Right answer है हमारा कंट्रोल जे। कंट्रोल जी से हम अलाइनमेंट कर सकते हैं, पैराग्राफ का अलाइनमेंट। वो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको अभी करके बताऊंगा। देखिए मैं आता हूँ अब प्रैक्टिस वाले वर्क पे और मैं आपको एक बार प्रैक्टिस वाली फाइल पे आ जाता हूँ और करके दिखाता हूँ। ये मैंने पैराग्राफ सेलेक्ट किया और कंट्रोल जे जैसे ही मैं प्रेस करूँगा, देखिए ये राइट साइड से आपकी सारी लाइनें एक जैसी हो गई ना। तो कंट्रोल जे से क्या होता है, वो अपने हिसाब से अपनी सेटिंग कर लेता है। पैराग्राफ देखिए आप अपने हिसाब से सेट हो गया है। दोनों पैराग्राफ कंट्रोल जे मैंने जैसे ही प्रेस किया वो सेट हो गए। इसमें ऊपर ऑप्शन भी आ रहा है, इसमें लिखा भी रहा है कि जस्टिफाई का शॉर्टकट होता है कंट्रोल जे। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ninth question, ms word में एक्टिव वर्किंग विंडो को बंद करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग होता है? एक्टिव वर्किंग विंडो, जिस विंडो पे हम काम कर रहे हैं उसके हटने के लिए। तो देखिए कंट्रोल डब्लू इसका राइट आंसर होता है। कंट्रोल डब्लू में जैसे ही प्रेस करता हूँ, देखिए उसने बता दिया कि आप अपनी फ़ाइल को सेव करना चाहते हैं तो आप सेव कर लें, नहीं करना चाहते तो आप डोंट सेव कर दें। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दसवां क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन वो होता है हमारा, डेस्कटॉप पर चल रहे किसी प्रोग्राम को बंद करने के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? डेस्कटॉप पे जैसे प्रोग्राम चल रहा होता है तो उसे हम बंद कैसे करते हैं? Alt F four, control F three, control F two या कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर है alt plus F four. Alt plus F four जैसे ही मैं प्रेस करूंगा तो देखिए वो बता रहा है do you want to save this file, मतलब आप इस फाइल को सेव करना चाहते हैं। अगर सेव करना चाहते हैं तो येस कर दीजिए, नहीं करना चाहते तो नो कर दीजिए। देखिए मैंने आपको सारे दस के दस क्वेश्चन बता दिए हैं। एक बार मैं आपको दोबारा से रिपीट करवा देता हूँ। ms word में पेज ब्रेक करने के लिए कंट्रोल एंटर हमारा राइट आंसर है। ms word में फ़ॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए पहला और दूसरा दोनों ऑप्शन हमारे काम करते हैं। तीसरा ms word में सिलेक्टेड टेक्स्ट को स्मॉल लेटर में ले जाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की होती है? कंट्रोल शिफ्ट के होती है। चौथा क्वेश्चन है हमारा ms word में लेटर केस चेंज करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग कर जाते हैं? शिफ्ट प्लस एफ थ्री। पांचवा क्वेश्चन है ms word में हाइपर लिंक इंसर्ट करने के लिए आपको मालूम है कंट्रोल प्लस के काम करता है और स्पेलिंग एंड ग्रामर के लिए एफ सेवन प्रेस करते हैं हम।
तो ये सारे शॉर्टकट मैंने आपको बता दिए हैं, करके दिखा दिया है आपको, बाकायदा एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको समझाया है। फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। ये सारे क्वेश्चन आपको आपकी जो कंप्यूटर के पेपर होते हैं, SSC का पेपर होता है, जीडी का पेपर होता है, इन सभी में काम देंगे। तो आप इनको सबको याद कर लेना एक बार समझ समझ के। और मेरे इसके और भी कई पार्ट डालूंगा आपके लिए, तो आप मेरी वीडियो को देखें। और अगर ms word से रिलेटेड आपको कोई वीडियो देखनी है तो भी आप मेरी प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। ms word का फुल पार्ट डाल रखा है मैंने। टैली या एक्सेल की वीडियो भी आपको देखनी है तो वो भी देख सकते हैं। आगे मैं आपको एक्सेल की के भी हंड्रेड क्वेश्चन डालूंगा, वो भी आप वीडियो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट इसका पार्ट भी मैं आपके लिए डालूंगा। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you watching.